प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीति और रीति से प्रभावित होकर भाजपा पार्टी की सदस्यता ग्रहण करने वालों की सूची लगातार बढ़ रही है। बीजेपी में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के साथ ही प्रशासनिक अधिकारी और कर्मचारी भी सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। आज बीजेपी कार्यालय में ज्वाइनिंग कमेटी के संयोजक अरुण चतुर्वेदी की उपस्थिति में एसीबी के पूर्व डीजीपी बीएल सोनी ने बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की है। बीजेपी प्रदेश उपाध्यक्ष नारायण पंचारिया ने बीएल सोनी को भाजपा का दुपट्टा पहनाकर सदस्यता ग्रहण करवाई। चतुर्वेदी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश दो के विकसित भारत की ओर बढ़ रहा है। मोदी के 10 साल के कार्यकाल में योजनाएं धरातल पर पहुंची और विकास के काम तेजी से हुए। ऐसे में विश्व की सबसे बड़ी पार्टी से जुड़ने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। ज्वाइनिंग की इसी कड़ी ने पुलिस प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी बीएल सोनी ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण करी है। बीजेपी की सदस्यता ग्रहण करने के बाद पूर्व डीजीपी बीएल सोनी ने जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी की नीतियों को विकसित भारत के सपने को पूरा करने के लिए अहम बताया, तो पूर्व सीएम अशोक गहलोत पर गंभीर आरोप लगाए। सोनी ने कहा कि पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने निजी एवं राजनीतिक स्वार्थ के चलते प्रदेश के लाखों युवाओं के साथ कुठाराघात किया है। गहलोत सरकार ने जिन जिम्मेदारों पर भर्ती परीक्षा करवाने की जिम्मेदारी थी, उनका आचरण तक संदिग्ध रहा। इतना ही नहीं, प्रदेश में नाथी के बाड़े और सांचौर की पाठशाला की चर्चा जोरों से चलने लगी। ऐसे में बीजेपी सरकार बनने के बाद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए एसआईटी का गठन किया। एसआईटी पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ बेहतर ढंग से कार्य कर रही है। कांग्रेस राज में संस्थागत भ्रष्टाचार हो रहा था, मध्यस्थ के बिना किसी का काम तक नहीं हो रहा था। मध्यस्थ भी कैबिनेट रैंक से भी ऊपर पहुंच गए थे, लेकिन अब बीजेपी सरकार के राज में युवाओं के साथ न्याय होगा। सोनी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विकास पुरुष के रूप में देखे जाते हैं। मोदी के 10 वर्ष के कार्यकाल से विश्व में भारत की पहचान एक नए विकसित भारत के साथ शक्तिशाली भारत के रूप में हो रही है। 24 घंटे से 20 घंटे लगातार नई ऊर्जा से सबका साथ, सबका विकास और सबका उत्थान के ध्येय वाक्य के लिए अगर कोई कार्य कर रहा है तो वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं। ऐसे में उनकी टीम में आज हर कोई जुड़ना चाहता है। मैंने भी 35 वर्ष तक लोक सेवा के तौर पर कार्य करने के बाद अब बीजेपी पार्टी से जुड़कर जनसेवा करने का निश्चय किया है। बीजेपी प्रदेश शीर्ष नेतृत्व में आज पार्टी की सदस्यता ग्रहण करवाई, इसके लिए आभार। इस दौरान मंच पर चुनाव प्रबंधन समिति के सदस्य राजेंद्र सिंह शेखावत, प्रदेश मीडिया संयोजक प्रमोद वशिष्ठ मौजूद रहे।